हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने लिक्टिकर बिजली फिटिंग यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियों हमें बात करेंगे सिरीज और पैरलेल में क्या अंतर होता है यहां पर आपको देखनो कि मिलेगा सिरीज का किनेक्शन और इस सेड मिलेगा आपको पैरलेल का किनेक्शन चलिए बात करते हैं सिरीज और पैरलेल का किनेक्शन कहां कहां पर होता है पैरलेल का किनेक्शन घर में होता है पैरलेल का किनेक्शन घर में होता है चलिए बात करते हैं, सिरेज का कनेक्शन कहा कहा पढ़ होता है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, इस तरह की LED Bulb, आप सब ज़्यादा तर दिपा वाली में यूज करते हैं, या किसी साधी में जो लाइट उट लगता है, इस तरह की LED Bulb, वहाँ पर यूज होता है, तो इसम और पैरलर का कनेक्शन कैसे होता है सबसे पहले हम बात करेंगे पैरलर का कनेक्शन कैसे होता है माल लिए कि एक रूम है उस रूम में हम चार बल्ब को लगाते हैं चार स्विच को लगाते हैं पाहला स्विच को अन करते तो पाहला बल्ब जलता है दूसरा स्विच को अन करते तो तीस्ता बल्व जलता है, चोदा स्वीच का और करते हैं, इस तरह से हम कुछ दिन तक अगर हम यूच करते हैं, कुछ दिन के अबाद एक बल्व उसमें से फ्यूज हो जाता है, तो तीन बल्व जलता ही रहेगा चलिए बात करते हैं सिरीज का connection कैसे होता है कुछ दिर पहले हम बता है कि parallel का connection में हम 4 बल्ब लगाते हैं 4 switch लगाते हैं तो कोई भी एक बल्ब अगर fuse हो जाता है तो 3 बल्ब जलता ही रहता है सिरीज का connection में क्या होता है कि अगर हम आल लिए कि एक रूम में हम चार बल्ब लगाने के अबाद हम एक सुच का भी हम कनेक्शन कर देते हैं कुछ दिन तक हम उसको यूज करने के अबाद कोई भी एक बल्ब अगर फ्यूज हो जाता है तो तीन बल्ब भी नहीं जलेगा जैसे पैरलल में जलता है उस तरह से इसमें सिरीज में नहीं जलता है आपके दिमाग में एक और सवाल होगा कि हम सिरीज का कनेक्शन हम घर में करते हैं तो एक बल्ब अगर फ्यूज हो जाता है तो तीन बल्ब नहीं चलता है, अगर हम parallel का collection घर में करते हैं, तो कोई भी एक बल्ब अगर फ्यूज हो जाता है, तो तीन बल्ब जलने को मिलता है, इसा क्यों होता है, देखिए, आप थोड़ा सा आप समझे, आप समझ गए होंगे, लेकिन आप थोड़ा सा डॉट होगा, द सिर्ज का connection आपको देखनों के मिलेगा, इस तरह से LED बल्ब है, उसमें होता है, एक ही switch रहता है, और एक बार में on हो जाता है, तो इसे लिए हम सिर्ज का connection इस तरह से हम इस light में करते हैं, parallel के connection इस तरह से घर में करते हैं, तो आपको पता चल गया होगा, सिर्ज और parallel में क्य इस वीडियो में बस इतना है मिलते हैं, नेक्स वीडियो में को के, बाई दोस्तों